कर्ल प्रधान मंत्री इसी नेरेंदर मोधी जी ने जो 20 लाख क्रोड रुपय का आर्थिक पैकेज देने की गोशना की है वो आज तक का समसे बड़ा इतिहासिक आर्थिक पैकेज है और मुझे विश्वास है कि इस पैकेज के मिलने से समाज के प्रतेक वर्ध को रहत मिलेगी विशेश करके मजदूर को कारखानों में रोजगार मिलेगा लगू मध्यम सूक्षम और कुपीर उद्योग के लिए बहुत बड़ी रहत दी गई है तीन लाग क्रोड के आसान करदे देने की बात गही गई है बिना गरंटी के अगर लगू मध्यम सूक्षम और कुपीर उद्योग फिर से चालू होगा तो क्रोडों लोगों को इसमें रोजगार मिलेगा और सबसे समाज का जो सबसे गरीब वर्ग जिसको अवशक्ता है वो यहीं काम करता है उत्पादन शुरू होगा तो आर्थी की गतिविदी बड़ेगी इसी प्रकार से कंस्ट्रक्शन के प्षेत्र में भी बहुत सो विदाय देने की बात कही गई है थिर्यदारों को भी जो गरंटी उन्हें दी होती थी उसको प्रपोर्शनली अनुपाद के तोर पे मानलों जैसे किसी ने साथ प्रश्चत काम कर लिया है सत्तर प्रश्चत कर लिया है तो वह अपनी गरंटी का बनी जो गोर्मिंट के पास होता था तो गरंटी मनी उसको बापन दो जाएगा और उसका कैश प्लो उसके बाद बढ़े गा टैक्सी देने में रात दी गई है सीवा डेट्स बढ़ा दी गई है और विबाद से विश्वास की ओर जो नहीं योजना चली थी उसकी डेट में अभी 30 दिसंबर 2020 तक बढ़ा दी गई है सभी तरह से कोशिश की गई है कि आर्थी गतिविटी बढ़े है अनोचना करने वालों पर वड़ी हसी आती है कई वार जो कुछ दिन पहने तक मांग कर रहे थे कि कम से कम पांच लाख क्रोड पैका पैके दिया जाए अब 20 लाख क्रोड का पैके सुरकर वो उसकी अनोचना है तुछ नुँदें करें प्रकार से इतनी रहत देने के बाउजूद भी तो लोग इसमें में जा आख इस क्रोड नोगों को मिला है तो इस प्रकार से इतनी रहत देने बावजूद भी तो लोग इसमें मेल मेध निकाल रहे हैं वो लगता है केवल अनोचना के लिए अनोचना के नहीं कर रहे हैं सब को मिलकर इसमें करोना की महमारी का बावना करना चाहिए अपतर कारभार बार उठाएगा करनों कि श्मर्थन करते हुए और कमी होगी und आजय चल के और देखलेंगे इस भावरा के साथ मरते हैं करेंगे तो देश इस भाम आरी पे पर काव पाह सकता है और विश्यो के लिए इस कुल बन सकता है विश्यों गरूप अलेक किड़को आतम निर्वर हिमाचल, आतम निर्वर जेश आगे बढेगा, ऐसा मिरा विश्वास.